हम बात कर रहे हैं NHPC की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो छोटे मोटे अपसाइड के साथ स्टॉक ने क्लोजिंग दिखाई है। जब बड़ी गिरावट आई थी उसके बाद स्टॉक ने 92 के सपोर्ट से बाउंस बैक किया। 100 का जो इसका तगड़ा रेजिस्टेंस था, मेजर रेजिस्टेंस 9800 का लेवल इसको ब्रेकआउट कर चुका है और हम देख सकते हैं अब ऊपर की ओर एक रेंज में स्टॉक काम कर रहा है। रिजेक्शन कहाँ फेस कर रहा है? 104, 105 के लेवल पर स्टॉक रिजेक्शन फेस कर रहा है। लेकिन इस रिजेक्शन के साथ दोस्तों क्या हमको यहाँ बड़ा सेलिंग देखने के लिए मिल रहा है? स्टॉक में बड़ी गिरावट देखने के लिए मिल रही है, बड़ा सेल ऑफ देखने के लिए मिल रहा है? तो इसका जवाब है नहीं, बड़ी गिरावट देखने के लिए नहीं मिल रही। 98 के लेवल पे गिरावट के बाद बड़े पिलर इंटर हो चुके, उसी वजह से जंप देखने के लिए मिला था। और इस जंप के बाद जब स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है, यहाँ से रिजेक्शन लिया, अगेन बायर एक्टिव हुए, अगेन जंप आया और फिर जब इस लेवल से रिजेक्शन लिया है तो क्या बड़ा सेलिंग देखने के लिए मिल रहा है? नहीं, स्टॉक ऊपर की ओर यानी 100 के लेवल को अब सपोर्ट बनाकर काम कर रहा है। 9800 का लेवल इसका मेजर सपोर्ट रहेगा। ब्रेकडाउन कर गया तो बड़ी गिरावट। स्टॉक इस वक्त अपने हाई के आसपास क्लोजिंग दे गया है। 104, 105 का जो लेवल है इसका, जहां से रिजेक्शन फेस कर रहा है उसी के आसपास क्लोजिंग क्लोजिंग दे गया है। तो अब बनेंगे ब्रेकआउट के चांस। आने वाले ट्रेडिंग डे में 105 के लेवल पर नज़र रखना है, अपना इमीडिएट टारगेट रहेगा। अगर 105 का लेवल ब्रेकआउट हो गया तो वैसे कंडीशन में फिर ये जो इसका हाई है 108 तक का जंप स्टॉक आने वाले ट्रेडिंग डे में ही दिखा सकता है, यहाँ तक का जंप। और स्टॉक इसके ब्रेकआउट के बाद फिर बड़ी तेज़ी दिखा सकता है। फिर अगला टारगेट 112 और इसको ब्रेकआउट करके हमको 116 से लेके 120 तक के टारगेट फिर NHPC में देखने के लिए मिल सकते हैं। यहाँ तक का जंप फिर NHPC हमको शॉर्ट टर्म में दिखा सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।